जो बड़ा महरबान और नहाद रहम करने वाला है अज हम बना रहे हैं चिकन रूल पराथा जिसके लिए मैंने लिए है चार सो गिराम चिकन है कोटर चमज आपने अचवांन का वह्ड़र लेना है बनी स्पीनद जीन एक दो खालें यहां कीं ही जन्हाद रहें कोटर चमज मेराज हसे अच्वायम लेना है करे की काशीन ज्याद धाली ठीक, अटात क्रीशब्स और ठीक कूठ त्रीक पैस साथ सासे समा हल्दी बॉंडर दो चमच आपने अधर लशन का पेस्ट लेना है सोया सॉस सोया सॉस और सिर्का सबसे पहले आपने मसाली तमाम में लाले इसके अंदर अधर लशन का पेस्ट अधर लशन का पेस्ट अधर लेना है आपने अच्छे करेकर इसको मिला लें अधर मैंने इसको मिक्स कर लिया अब आपने इसको 15-20 प्रेट कर लिए मैंने नूट होने के लिए रख दे और जब तक हम आठा गूल लेते हैं अधर देखें, मैंने 500-200 ग्राम अटा लिया या आपने इसमे एक चमच या पने ट्यास के मताब़ आप नमक डाले ले, और यह घी है यह आपने इसमें शामिर करने अधर कर अधर कर लें अधर कर देए अब इसको आपने अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लें और पिर ज आटे की तरह आपने गूल लें अब हम इसको नरम करने के लिए इसको ब्रेस्ट देने के लिए मैं रख देती हूं तस मिनट के लिए अब हम बनाने हैं में चट्टनी इसके लिए मैंने लिया है आधा बंच पोदीना तर लिया है साथ जवे लस्टन के हैं पांच हरी मिरच है आधा जमच जीरा आधा जमच नमक हम इसको पीस लेते हैं मैं आपको पीस के दिखाते हूं इसको कोईला भी आपने देखाने रख दें और यह थोड़ा सा इसमें ऑईल डाले और फिर यह जो तिक्का हमने बनाया था आपने यह करकर इसको ना गल्ले तक पकाएं आपने हल्की आच पे 10 मिए रख दें जब यह गल जाता है तो फिर मैं आपको दिखाते हूं कोईले की दूली लगा दी अब यह आप निकाल दे इसमें से और आप आप इसमें पराठा में भरेंगे ठीक है अब हमना पराठे बना देते इसके आपने छोटे पराठे बनाने बड़े नहीं कि हमें रोल के लिए चाहिए तो अब छोटे-छोटे पराठे बना दें अब हमना देंगा है आप देंगा आप तो अब हमना देंगे पराठे जाप झाल देंगा उपत्स कि अभान देंगा है तो अब देंगा है आपको थोड़ा सा सूखा आटा जैस्पटेस कर लें झालता आटा आटा ईभizaस परा नाёт कर तो झालता आटा आटा कर सा लें कि आपको इसको सेक्के बताती हुआ कि अब आपको इक तरफसे हो जाता है तो फिर फिलेटी निखाते हुआ है। लगें कालर चेंज हो गया आप आपने समय लबा ले झाल झाल आपने तमाम पराथे तयार करके फिर में आपको दिखाते हूं आधा कब आपने चिगली गालिक सॉस ले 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 लिए आधा कब आपने माई में पर लेना आधा चमच आपने लेसन का पॉटर्स में शामिल करना है आपने चमच आपने सिर्का आपने इसको मिक्स करके पेस्ट से बना लें यह सॉस सो हो जाएगा यह इसके साथ बहुत मज़ेका लगता है आपने में इसको आपने केचप की पोटल होगी आप उसमें इसको भी लीज़ेगा सबसे पहले आप ने बोटिया लगा ये अपको जितनी समस्झ पसने लगां लें लेनसे लगा हूँ सितरी इसाप लगा लें सबस्टानी नीद चकनी मनाई थे है हारी, आपने गउस में लगा लें अब आपको जादा पसंदे जादा लगाएं कम पसंदे कम लगाएं और अबने को पसंदे और ऐसे अलगर शौइ लागए है कि रिख पी और झाल के लिख़ाई रॉट समिके लें हैं झाल झाल कि असे मटार नहीं चैनल और डë हного अब आपको जैसे आपको अच्छा लगता है जब रहly इंपने का अच्छी है जैसे जा की बच्छे ढहने से हो फाले बना लिटारेल बच्चे घर में आप सिर्फ इसमें हरी चटनी ना डाले बच्चों के लिए इस तरीख इसे डाल के यह बना लें बच्चे यह मज़े से खाएंगे निकाल लिए और आप इसकी कटिंग कर लें और देखें मैंने फ्राइस भी बनाया थे बच्चे इसलिए बहुत शौफ से खाते हैं तो यह आप बच्चों को इस तरह बच्चों को इस तरह बच्चों के लिए यह है मैं आपको चक्चे बताती हूँ इस देखें माशला कितना अच्छा लग रहे बोटियां बजार से लेते हैं तो कितनी कम वो लोग लगाते हैं माशला माशला एक बंग बने हैं मज़ा आगया काकर आप लोग भी जरूर प्राई करिएगा अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगते हैं तो प्लीज इसको लाइक करें शेयर करें और अपने जानने वालों में जरूर बताएं उन्डों को और मेरी नहीं देखने वाले मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें फिर में इतने किसी नहीं रेसिपी साथ जब तक करें या लापेश